नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके studyforcivilservices में। uppsc के एग्जाम का syllabus cover karne me kitna time lagta hai, कितना समय लगता है, ये वाला जो है क्वेश्चन कई सारे स्टूडेंट कई बार पूछ चुके हैं। ठीक, अब uppcs क्या है? uppcs का मतलब होता है Uttar Pradesh provincial civil services, यानी कि pcs है ये एग्जाम। इसकी कई सारी पोस्ट होती हैं, एसडीएम, डीएसपी, बीडीओ, एआरटीओ, है ना, ये सारी पोस्ट इसके थ्रू मिलती है, नायब तहसीलदार वगैरह। इसका एग्जाम कौन सा होता है? Uttar Pradesh public service commission. ठीक है, तो ये आयोग है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, और इसके थ्रू जो सबसे बड़ी पोस्ट मिल सकती है वो pcs की मिल सकती है, यानी कि प्रोविंशियल civil services की, जिसके कई सारे नाम मैंने आपको बताया, एसडीएम, डीएसपी, बीडीओ, एआरटीओ और बहुत सारे और भी पोस्ट हैं। ठीक है, syllabus cover karne me kitna time लगेगा, इससे पहले आपको पूरा एनालिसिस करनी पड़ेगी। syllabus है क्या, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, कितनी स्टेज में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या क्या एलिमिनेटिंग, एलिमिनेशन स्टेज है, कैसे मेंस दिया जाता है, कैसे इंटरव्यू दिया जाता है, सारी चीज़ें समझने के लिए आगे चलते हैं। थोड़ा पहले पैटर्न समझते हैं। इस ये जो है pcs वाला परीक्षा तीन स्टेज का एग्जाम होता है। ठीक है, सबसे पहला है प्रीलिम्स। ठीक, जितने भी जो है लोग फॉर्म भरते हैं उन सबको प्रीलिम्स देने का मौका जरूर मिलता है, हैं? ठीक है, हर बार करीबन सात आठ लाख लोग जो है फॉर्म भरते हैं। ठीक, जिसमें से जो प्री देने वाले स्टूडेंट्स की संख्या है वो करीबन चार से पाँच लाख रहती है। दो तीन लाख लोग ऐसे ही मौज मस्ती के लिए भर देते हैं। हालांकि ये नंबर ऑफ फॉर्म्स की संख्या बढ़ती जा रही है। उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स के में जो है कंपटीशन का लेवल लगातार बढ़ता जा रहा है। ऑब्वियस रीजंस हैं, आज जो है आबादी भी बहुत ज़्यादा है, पोस्ट भी बहुत कम आती हैं, तो ये सब चीज़ों की वजह से कंपटीशन का लेवल लगातार बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो चार पाँच लाख लोग जो है प्री का एग्जाम दे पाते हैं, सब लोग मेंस का नहीं दे पाते हैं, ना सब इंटरव्यू तक पहुंच पाते हैं। क्यों? क्योंकि जितनी भी पोस्ट आती हैं टोटल, मान लीजिए जैसे 2024 का एग्जाम्पल लेते हैं, 220 पोस्ट आई। ठीक है, रूल ये होता है कि प्री के रिजल्ट तक जो भी पोस्ट आती हैं अधियाचन, वो उसी साल की pcs वैकेंसी में जोड़ दी जाती हैं, जो pcs की पोस्ट आई। ठीक है, तो मान लो वो बढ़ के हर बार का एक मोटा मोटा एक अप्रोक्सीमेट रूल है कि जितनी जो है सीट्स आएंगी लगभग उसकी डबल के आसपास पे फाइनल रिजल्ट आता है। ठीक, अब जितनी सीट हो गई, मान लो 500 भी हो गई, 2024 की बात बता रहा हूँ, मान लो 600 भी हो गई इन एनी केस कि भाई बहुत दिया दिया आ गए। लेकिन होता यह है कि प्रीलिम्स से मेंस में सिर्फ और सिर्फ सीट जितनी है उसका 15 गुना लोग ही जा सकते हैं। ठीक, मान लो 500 हुई तो 7500 जाएंगे, 600 हुई तो 9000 जाएंगे, इससे ज़्यादा लोग जा ही नहीं सकते हैं। फिर मेंस से इंटरव्यू में कितने लोग जाते हैं? मेंस में 3 गुना लिए जाते हैं, मतलब जितनी जो है टोटल सीटें मान लो 500 हुई तो 1500 लोग मेंस में लिए जाएंगे, और जो है अगर ज़्यादा हुई 600 हुई तो 1800 के आसपास लिए जाएंगे। ये होता है टोटल क्राइटेरिया। ठीक है, अब 3 स्टेज की अगर प्रोसेस है तो पहला है प्री, ये एक एलिमिनेशन स्टेज है। ठीक है, यानी कि इस, इसमें अगर आप मान लीजिए टॉप कर दो या फिर किसी तरह सिलेक्शन ले लो, वो बात बराबर है। ठीक है, प्री अगर आपने क्वालिफाई किया तो आप मेंस के में जा सकते हो, फिर जो है मेंस में क्वालिफाई किया तो इंटरव्यू देने जा सकते हो। लेकिन जो फाइनल रैंकिंग में मार्किंग जोड़ी जाती है सिर्फ मेंस के 1500 और इंटरव्यू के 100 मार्क्स, यानी कि 1600 नंबर पे फाइनल जो भी आपको रैंक मिलती है S D M, D S P, B D O, A R T, वो सब 1600 पे मिलती है मेंस प्लस इंटरव्यू पे। प्री सिर्फ एलिमिनेशन स्टेज है, प्री सिर्फ इसलिए है कि आप मेंस देने लायक हैं कि नहीं, ये तय होता है प्री से, ठीक है। और प्री में जो इसका नेचर होता है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, मेंस में बाकायदा लिखना पड़ता है, इंटरव्यू में एक पर्सनालिटी टेस्ट टाइप का होता है, नॉलेज टेस्ट हो जाता है मेंस वगैरह में, लिखने का टेस्ट, नॉलेज का टेस्ट, एनालिसिस का टेस्ट, सब कुछ का मेंस में हो जाता है, ठीक है। तो प्री में दो पेपर होते हैं, एक होता है जीएस यानी कि जनरल स्टडीज, इसमें करीबन मोटे मोटे आठ नौ सब्जेक्ट होते हैं, वही history, polity, geography, economy, science, environment, current affair, UP special, UP GK, UP का करंट अफेयर है ना, मिसलेनियस वाला टॉपिक हो गया, ये सारे टॉपिक इकोनॉमी वाला हो गया, गवर्नमेंट स्कीम हो गया, ये मोटे मोटे जनरल स्टडीज में आते हैं, ठीक है। इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं और 200 नंबर का ये पेपर होता है। हर एक क्वेश्चन वन जो है फोर बटा थ्री नंबर का होता है और दूसरी बात इसमें वन बटा थ्री होती है negative marking. Negative marking one third की जीएस में भी है और सी सेट में भी है, दोनों पेपर में निगेटिव मार्किंग होती है। मतलब कि अगर तीन क्वेश्चन गलत हुए तो एक सही वाला कट जाएगा, ठीक है। तो जीएस में मोटा मोटा आपके पास जो है करीबन अगर आप देखें सिर्फ दो दो घंटे का पेपर होता है जीएस का भी और सी सेट का भी, ठीक है। तो दो घंटे में डेढ़ सौ सवाल करने होते हैं, ये आप समझ लीजिए। कट ऑफ लगभग जो है हर बार 95 के प्लस के आसपास जो है जाता है। 95 अगर आपने क्वेश्चन नेट में सही कर लिए तो pre GS cut off clear हो जाता है। सी सेट में क्या होता है, यहाँ पे मोटे मोटे पांच सब्जेक्ट हैं, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, इंटरपर्सनल स्किल हो गया, एप्टीट्यूड हो गया, रीजनिंग हो गया, ठीक है। इसी के कई सारे अलग नाम लिखे हुए हैं उसमें। इसमें सौ क्वेश्चन आते हैं, दो सौ नंबर का पेपर होता है, सिर्फ वन थर्ड नंबर लाने पड़ते हैं, यानी कि थर्टी थ्री परसेंट। तो ये हो गया प्री, ठीक। इसके बाद मेंस होता है, मेंस में पंद्रह सौ नंबर का होता है, डेढ़ सौ का एसे, डेढ़ सौ की हिंदी, छह पेपर जीएस के सारे सब्जेक्टिव सारे में लिखना पड़ता है। हर एक पेपर में जीएस में जो है आठ क्वेश्चन, सॉरी ये दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक होता है आठ नंबर का, एक बारह नंबर का। आठ नंबर वाला जो क्वेश्चन है वन ट्वेंटी फाइव वर्ड में लिखना होता है और बारह नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो टू हंड्रेड वर्ड में लिखना पड़ता है, ठीक है। तो इस तरह से ये रहता है। तो आप समझ रहे हैं भाई, प्री तो एक सिर्फ एक सिंगल स्टेज है, वहाँ जीएस है, सी सेट है। उसके बाद मेंस के जो छह पेपर है इनमें एक सौ सात पॉइंट का सिलेबस है इसका। टोटल मिला के आप चाहें तो कभी गिन लेना जाके, टोटल मिला के G S one two three four five six के एक सौ सात पॉइंट हैं जो आपको पढ़ने पड़ते हैं, प्लस इसकी आंसर राइटिंग भी करनी पड़ती है। हिंदी का तो चार पाँच पॉइंट का सिलेबस होता है मेंस का, और उसी में थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करके और एग्जाम से पहले आप करीबन एक हफ्ता दे के हिंदी वगैरह तैयार कर सकते हैं इसकी। अगर आपकी हिंदी पहले से तैयार है तो थोड़ा बहुत एफर्ट लगता है, इंग्लिश मीडियम के हैं तो भी आप अगर प्री के बाद हमारा जो हिंदी का ग्रुप है उसका मटेरियल पढ़ के उसकी test series वगैरह लगा के सारा पर्सनल गाइडेंस वगैरह दे देते हैं तो उसमें हिंदी पूरी कवर हो जाती है। ए से डेढ़ सौ नंबर के होते हैं, ठीक है, और इसमें तीन ऐसे लिखने पड़ते हैं सात सात सौ वर्ड के। तो ये पूरा है मेंस, पंद्रह सौ नंबर का मेंस है। फिर ये होता है फाइनली इंटरव्यू, या फिर या फिर इसको पर्सनालिटी टेस्ट भी बोलते हैं, क्योंकि नॉलेज टेस्ट पूरा हो चुका है इधर, ठीक है। ये है पर्सनालिटी का टेस्ट। इसमें हालांकि आप तीनों स्टेज में देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है current affair. Current affair pre के लिए भी ज़रूरी है, मेंस के लिए भी ज़रूरी है और इंटरव्यू के लिए भी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये है टोटल मिला के पैटर्न, ठीक। अब इसमें देखें कि भाई कितना क्या समय लग सकता है टोटल मिला के अगर तैयारी करनी है, टोटल मिला के तैयारी करनी है तो 2025 की अगर आप तैयारी करने की बात करें अभी से, मान लीजिए आप एकदम जीरो स्टेज पे हैं, तो मोटा मोटा नौ या दस महीने के आसपास का टाइम लगेगा, क्योंकि समस्या यह है कि भाई प्री का इसमें जीएस पढ़ना पड़ेगा, उसके करीबन मोटे मोटे आठ नौ पॉइंट है, ठीक है। उसके साथ साथ सी सेट के भी पांच पॉइंट आपको पढ़ के, क्योंकि क्वालिफाई करना है वो पेपर, ठीक है। मान लो सी सेट में बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना है इंजीनियर लोगों को या फिर जिनकी एनालिटिकल स्किल अच्छी होती है, साइंस साइड वाले लोगों को सी सेट वगैरह के पेपर में फ़ायदा हो जाता है। हिंदी मीडियम वालों को थोड़ा एफर्ट जो है उधर ज़्यादा करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं उनको मेंस में थोड़ा सा आसानी होती है, क्योंकि मेंस में एक हिंदी का पेपर है जिसके मार्क्स फाइनली रैंकिंग में जुड़ते हैं। तो ओवरऑल सिलेबस इस तरह से बनाया गया है कि कोई भी मीडियम के हो आप, एक थोड़ा बैलेंस बना रहे हैं। जैसे सी सेट का पेपर होता है, अब इसमें भी आप देखिए अगर आप हिंदी मीडियम के होते हैं तो आप हिंदी के सारे क्वेश्चन करने की स्थिति में रह सकते हैं, बीस बाईस क्वेश्चन आ जाते हैं हिंदी के। प्लस जो है इस पूरे सी सेट के पेपर में दस क्वेश्चन आते हैं पैराग्राफ से छाटने को, पांच हिंदी के और पांच इंग्लिश के। ये तो कोई भी जो है कर सकता है, छोटे क्लासेस में भी बच्चों को ये सब चीज़ें सिखाई जाती हैं, ठीक है। कोई चीज़ टफ नहीं है, ठीक है, ना ही कोई चीज़ यूपी पीसीएस में या फिर स्टेट पीसीएस के पेपर में अनप्रिडिक्टेबल है जो किया ही नहीं जा सकता है। पीसीएस की अगर आप सीरियसली तैयारी करने की सोच रहे हैं तो कुछ जो है एक बात ध्यान रखिए कि पहली बात तो इसमें कुछ चीज़ें फिक्स्ड फॉर्मेट के थ्रू जो है तैयारी करनी है, लगातार आपको कुछ फिक्स्ड चीज़ें पढ़नी है, कुछ फैक्ट्स आपको याद करने ही पड़ेंगे। इसमें जो है क्वेश्चंस की प्री की भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, मेंस की भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। लगातार रिवीजन इसमें बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है क्योंकि पीसीएस में फैक्ट्स काफ़ी होते हैं, ठीक है। इस तरह से तैयारी करनी होती है। 2025 की एकदम अभी से तैयारी करना चाहते हैं, 9 से 10 महीना लगेगा, डेली 6-7 घंटे से स्टार्टिंग करनी पड़ेगी। जब एग्जाम आने वाला होता है प्री का, जब डेढ़ दो महीने बचे होते हैं तो आप 8-10 घंटे पढ़ लीजिए, इतना एक्सपेक्टेड होता है आपसे। जब मेंस आने वाला हो तो भी आप 8-10 घंटे पढ़ लीजिए। ऐसा कोई 24 आवर्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना इनफ होता है। अब 2024 की अगर आप बात करें तो अभी तो भाई प्री 27 अक्टूबर को प्री है, तो अभी से लेके प्री तक आपको सिर्फ प्री पे फोकस करना है, डेली 8 से 10 घंटा, क्योंकि अब लगभग 2 महीने बचे हैं, ठीक है। डेली इसमें प्री के लिए क्या करिए आप, सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का साढ़े छः हज़ार का या नौ हज़ार वाला पूरा पेड ग्रुप जो है कोर्स है हमारा, वो लेके इसका selection material, paid quiz, test series और जो पेड ग्रुप है एक्सक्लूसिव रिकॉर्डेड वीडियो दिए गए, इतना करके प्री आराम से निकाला जा सकता है, ठीक है। अच्छा, 2024 की बात करें तो 27 अक्टूबर को प्री होगा, उसके बाद जो इसका जो प्री का रिजल्ट है वो शायद नवंबर के एंड तक या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आ सकता है। दूसरी बात यह है कि यूपी में अगले साल 2025।
में गुम वगैरह हैं। तो बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है कि ये जो एग्ज़ाम की डेट है वो आगे बढ़ सकती है। तो uppcs 2024 का जो मेंस है ये शायद आपका मार्च अप्रैल में होने की संभावना है, उससे पहले नहीं हो पाएगा। तो मतलब uppcs 2024 मेंस के लिए आपको काफ़ी टाइम मिल सकता है, एटलीस्ट मेंस से आपको मतलब प्री के बाद साढ़े तीन महीने तो आराम से मिल सकते हैं, उतना इनफ है पढ़ाई वगैरह करने के लिए और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह करने के लिए। लेकिन ये जो टाइम है इसमें आपको एटलीस्ट दस घंटे डेली निकालना ही पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और मैं बताऊं आपको, हर बार हम जो तैयारी कराते हैं जैसे प्री प्लस मेंस की, साथ में ही कराते हैं, क्योंकि इसमें civil services में प्री प्लस मेंस की एक साथ ही तैयारी होती है। बस यहाँ पे कुछ चीज़ों का जरूर ध्यान रखना पड़ता है कि जब आप प्री के लिए पढ़ते हैं यहाँ पे, तो आपको ऑब्जेक्टिव अप्रोच रखना पड़ता है, ताकि आपके ऑब्जेक्टिव जो डायनामिक पैटर्न चल रहा है उसके थ्रू, उसके मतलब रेफरेंस पे जितने भी आयोग क्वेश्चन पूछता है वो आप सही कर पाने की स्थिति में हो, या फिर इस तरह की स्थिति में हो किसी तरह कट ऑफ आप निकाल लें, ठीक है। तो प्री और मेंस का जो जीएस का बेसिक बेसिक है, बेसिक बेसिक क्या है, जो बड़े बड़े subject हैं, जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, है ना, साइंस हो गया और ज्योग्राफी हो गया, ये बड़े बड़े subject हैं, ये चार subject बड़े बड़े हैं, इनका एक बेस होता है, ठीक, कि मतलब जैसे हिस्ट्री की कुछ एनसीईआरटी बुक्स आपको पढ़नी ही पड़ेंगी, चाहे आप ओल्ड वाली पढ़ लो, है ना, एंशिएंट की जो है एक आर एस शर्मा है, मिडिवल की एक है जो है एस चंद्र चांद की, एस चंद्रा वाली, और मॉडर्न की भी एक विपिन चंद्रा वाली बुक है ट्वेल्थ की। ये बेसिक बुक है। ज्योग्राफी की एनसीईआरटी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़नी पड़ती हैं। पॉलिटी के लिए कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है। साइंस के लिए आप जो है चाहे तो एनसीईआरटी का बड़े पापा वीडियो ही देख डालिए, बस उतना काफ़ी है। इवन ज्योग्राफी के लिए भी हमने क्लास वाइज पापा वीडियो दिए हैं, उतना काफ़ी है। हिस्ट्री के लिए हम पेड ग्रुप में बाकायदा जो है अपने नोट्स भी देते हैं, बुक्स भी देते हैं, हमने वीडियो वगैरह भी बनवा ली है, वो भी आपको दिए जाएंगे पेड ग्रुप वालों को एक्सक्लूसिवली। तो तैयारी का तरीका ये है कि आप प्री प्लस मेंस के जो बड़े बड़े subject हैं, ठीक है, जैसे हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस और ज्योग्राफी, ये आप पहले पढ़ें, एक डेढ़ महीने पढ़ें इसको, शुरुआत एनसीईआरटी से करें। इसके साथ साथ आप प्रीलिम्स के और मेंस के पेपर जरूर लगाएं। पेपर कब से लगाने हैं? 2018 से लगाने हैं, उससे पहले के पेपर सब बेकार हैं। 2018 से पैटर्न बदला है। 2018 से पहले जीएस जो होता था वो ऑब्जेक्टिव में होता था, सब्जेक्टिव में लिखने को नहीं आता था। 2018 से जीएस सब्जेक्टिव कर दिया गया, चार पेपर इंट्रोड्यूस कर दिए गए सब्जेक्टिव वाले, जो सारे लिखने पड़ते हैं, ठीक है। तो पहले बेस आपको बनाना पड़ेगा एक डेढ़ महीने तक, क्वेश्चन पेपर की previous year की एनालिसिस करनी पड़ेगी 2018 से लेके 2023 तक का अभी के लिए। 2025 वाले लोग 2024 के पेपर को भी जरूर देखें। उसके बाद आप क्या करें, मेंस के जो 107 पॉइंट हैं, ठीक है, तो ये पहले आपने बेसिक अपना बनाया, लगभग एक महीने तक आप बेस वगैरह पढ़ लिए, पीवाईक्यू वगैरह की एनालिसिस कर ली, तो पूरा पूरा समझ में आ गया भाई किस तरह पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कितनी प्रैक्टिस करनी है, किस तरह रिवीजन वगैरह करना है। रिवीजन की साइकिल आप बनाएं, मंथ में दो बार जरूर करें। और नोट्स के लिए सिर्फ एक कॉपी बनाएं स्पाइरल बाइंडिंग की, उसमें पर्टिकुलरली सेगमेंट वाइज करिए, हर चीज के उसी में बनाइए, आठ नौ subject हैं सब उसी में बनाइए। मैंने आपको एक और वीडियो में बताया था कि नोट्स को हमेशा शॉर्ट फॉर्म में बनाने की कोशिश करिए। जैसे एक ये पेज है तो कोशिश करें इसको पूरा भरें आप, ठीक है, कुछ भी अलग अलग कहीं भी लिखें कुछ छोटा मोटा जरूर, और इस तरह से बनाएं नोट। जैसे ये एक topic है, ठीक है, तो ये topic लिख लिया, चारों तरफ इसके एरो निकाल के what, why, where, how, when, 360 degree analysis पूरी की पूरी सारा इंफॉर्मेशन इस तरह से पॉइंट वाइज कर, जो है करेंगे तो रिवीजन करने में आसानी रहती है, ठीक है। तो बेस बना लिया आपने प्री प्लस मेंस का दोनों। फिर क्या करें आप, मेंस के 107 पॉइंट का जो studyforcivilservices का एक पेड ग्रुप है उसको आप ज्वाइन करें अठहत्तर सौ वाले को, उसमें 107 पॉइंट का बेसिक थ्योरी अंडरस्टैंडिंग के लिए सारे मेंस के पॉइंट की एक जो बेस है, है ना, उसको समझने के लिए जो जरूरी है। अच्छा, uppcs की एक आदत है pcs की कि ये मेंस के जो syllabus 107 पॉइंट का है उसी syllabus में से डायरेक्टली क्वेश्चन निकाल लेते हैं, आगे पीछे कुछ वर्ड जोड़ के कि भाई क्रिटिकली एनालाइज, और फिर syllabus का कुछ पॉइंट जोड़ दिया उसमें, या फिर इलुसिडेट, इलेबरेट, कमेंट, इस टाइप के क्वेश्चन पूछने की आदत है। तो इसीलिए मेंस का syllabus 107 पॉइंट का पढ़ना, उसकी अंडरस्टैंडिंग करना, उसका बेसिक समझना, उसके current affairs अपडेट करना, उसके पीवाईक्यू के एनालिसिस करना जरूरी है, ठीक है। ये सब चीजें करने में आपको दो से ढाई महीने मेरे हिसाब से लग सकता है मेंस वगैरह के syllabus को जो है cover करने में, और उसका जो current affairs वगैरह जो है धीरे धीरे cover करते जाएं। बाकी एक बार आपका ये बेसिक cover हो गया तो प्री में जो भी subject हैं जीएस के, ज्यादातर में कंपाइलेशन प्लस लिस्टिंग का जो लेटेस्ट वाला वर्जन होता है studyforcivilservices का, उसको आप जो है करके हर एग्जाम से जो है करीबन जब भी प्री आने वाला होता है तो उसके तीन चार पाँच महीने पहले हम इसको अपने एससीएस के पेड ग्रुप में दे देते हैं। जैसे 2024 वाला दे दिया गया है, 2025 वाला जब भी प्री आने वाला होगा उसके तीन चार महीने पहले हम आपको कंपाइलेशन लिस्टिंग पूरा अपडेट करके प्री के लिए जितना भी पैटर्न वगैरह बदला होगा वो सब दे देंगे, प्लस और भी चीजें जो अपडेट होती जाएंगी वो प्री वाले ग्रुप में देते रहते हैं। इस तरह से प्री की पढ़ाई फिर करते जाना होता है, है ना। जीएस में जो भी चीजें हमने दे दी वो आप पढ़ते रहिए। प्री में बाकी हम लगातार जो है पेड क्विज की प्रैक्टिस कराते हैं, previous year question का एनालिसिस वगैरह दे देते हैं। पीवाईक्यू इतना इंपॉर्टेंट नहीं है प्री में भी, प्री में भी ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच परसेंट जो है पीवाईक्यू किसी तरह रिपीट होते हैं, वो भी मिक्स वगैरह करके वो लोग करते हैं। वो पुराना पैटर्न नहीं कि सीधे सीधे कुछ भी वन वर्ड पूछ लिया, उस टाइप का नहीं होता है, ठीक है। तो पीवाईक्यू की भी उसमें दी जाती है, फिर पेड क्विज लगातार प्रैक्टिस कराई जाती है, test series भी लगातार हम इसमें अपने जो है एक शेड्यूल देते हैं शुरू में, उसके हिसाब से पूरी तैयारी प्री की हो जाती है इस तरह से। और ऐसी तैयारी जो साढ़े छः हज़ार और नौ हज़ार वाला जो लोग ग्रुप लेते हैं उनका सी सेट भी क्लियर हो जाता है, जीएस भी क्लियर हो जाता है, और लगातार हम प्रैक्टिस भी कराते रहते हैं क्योंकि ये एग्जाम ही फैक्चुअल नेचर का है, इसमें बहुत सारे फैक्ट्स की क्रैम्पिंग करनी पड़ती है, मजबूरी है इसमें। इसीलिए स्टूडेंट को सजेस्ट किया जाता है कि आप लोग पढ़ें और लगातार रिवीजन करते रहें, रिवीजन के साथ साथ प्रैक्टिस भी करते रहें, नहीं तो फिर डब्बा गोल हो जाता है, ठीक। मेंस की बात मैंने बताई आपको कि भाई शुरू का एक महीने जो है आपने बेसिक वाला cover कर लिया, उसके बाद आप अपना पॉइंट वाइज जो मेंस की 107 पॉइंट की अंडरस्टैंडिंग है वो करना चालू करते रहें, और साथ साथ आंसर राइटिंग वाले ग्रुप में जुड़ के जिस तरह के पहले आप पीवाईक्यू के एनालिसिस कर लें मेंस के, फिर उसके हिसाब से 125 वर्ड वाले 200 वर्ड वाले आंसर की प्रैक्टिस करनी पड़ती है।
सीखनी पड़ती है। एक बार सीख लें फिर अपना प्रैक्टिस करते रहें। अच्छा, हिंदी मेंस के लिए कोई ज़रूरी नहीं कि आप शुरू से ही पढ़ाई करें, ये प्री के बाद भी किया जा सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप इंग्लिश मीडियम के भी हैं या फिर बिल्कुल ही रद्दी आपकी हिंदी है तो भी इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम एक महीने से ज़्यादा नहीं लगता है। प्री के बाद हर बार मेंस में करीबन साढ़े तीन चार महीने का टाइम मिलता है, तो ये प्री के बाद भी किया जा सकता है। प्री के पहले भी हमारा एक ग्रुप है फिफ्टीन हंड्रेड का, वो उसमें जुड़ के किया जा सकता है, ठीक है। उसी में हम पाँच एसे की भी तैयारी करवा देते हैं, पाँच एसे की प्रैक्टिस वगैरह और जो है उसका पूरा जो है पर्सनल गाइडेंस चेकिंग वगैरह कर देते हैं। वैसे एक हमारा इंटेंसिव एसे का भी ग्रुप चालू होता है, थर्टी सिक्स एसे का, वो अभी दो हज़ार चौबीस के लिए चल भी रहा है, तो उसमें आप जो है ज्वाइन करके एसे की भी पूरी प्रैक्टिस कर सकते हैं। मेंस के सिलेक्शन मटेरियल जो हमारा अठहत्तर सौ वाला ग्रुप है, उसमें एक बार जब मटेरियल दे दिया जाता है तो उसके बाद हम उसके हर महीने करंट अफेयर के अपडेट करते हैं, जी एस वन से लेकर सिक्स तक के सारे पेपर के, जहाँ जहाँ जरूरी है वहाँ वहाँ। और इसके साथ साथ पी आई बी, योजना, कुरुक्षेत्र, जो जो चीज़ें यूपी पीसीएस मेंस के लिए ज़रूरी सब हम उसको एक उसमें दे देते हैं अठहत्तर सौ वाले ग्रुप में। इसी में हर बार हम मोस्ट एक्सपेक्टेड मेंस के क्वेश्चन भी देते हैं विद मॉडल आंसर, जिससे मेंस की पूरी तैयारी हो जाती है, ठीक है। तो मेंस के लिए अठहत्तर सौ वाला ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, हिंदी के लिए फिफ्टीन हंड्रेड वाला, इसके एसे के लिए थर्टी सिक्स हंड्रेड वाला, और जीएस के लिए मैंने आपको बताया पूरे पॉइंट इसमें मिल जाएंगे, प्लस एक आंसर राइटिंग वाला ग्रुप होता है जो कि आप ज्वाइन करके उसका फीडबैक वगैरह पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं, ठीक। उसके बाद जो है इंटरव्यू होता है। एक बार आपने प्री की तैयारी कर ली, मेंस की तैयारी कर ली, तो इंटरव्यू तक आते आते आप इतने जो है नॉलेजेबल हो जाते हैं, इतने हैबिचुअल हो जाते हैं, इतनी सारी चीज़ें करंट अफेयर जीएस आपने पढ़ी होती कि आप आराम से आंसर करने की स्थिति में होते हैं। इंटरव्यू में जनरली जब भी होता है ये लेटेस्ट के दो तीन महीनों का जो भी करंट अफेयर, जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बर्निंग टॉपिक्स होते हैं, जो हॉट टॉपिक्स होते हैं, बहुत ज़्यादा जिस पर डिबेट वगैरह चल रहा होता है, वो सब इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। कभी कभी हॉबी वगैरह भी पूछ ली जाती है, या फिर कुछ नॉर्मल कन्वेंशनल क्वेश्चन कि भाई एस डी एम क्यों बनना है, एच आर वाले क्वेश्चन जो फंसाने वाले होते हैं, इस टाइप के होते हैं। इसके लिए कोई अलग से तैयारी या पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होती। इंटरव्यू तो एक पर्सनालिटी का टेस्ट है, जो भी आपकी पर्सनालिटी है वो ओवर द ईयर्स बन चुकी होती है, वो रातों रात चेंज नहीं हो सकती है। आप जब एक प्रोसेस के थ्रू गुजरते हैं, सब कुछ पढ़ते हैं प्री का मेंस का, तो आपको पता होता है कि भाई इंटरव्यू में किस तरह से चीज़ें जो है जवाब देने होते हैं। एक कॉमन सेंस वाले स्टूडेंट की बात मैं बता रहा हूँ। तो इस तरह से जो है पूरा टाइम लगता है पूरा। 2025 के लिए अगर आप अभी से तैयारी करना चाहते हैं, प्रीलिम्स का, मेंस का complete study for civil services का ग्रुप चल रहा है, कंप्लीट प्री का एक ही जगह तैयारी हो जाएगी, उसी में प्रैक्टिस भी करा देंगे पेड क्विज की, उसी में test series भी देंगे, उसी में पूरे करंट अफेयर के अपडेट देंगे, सारे डाउट क्लियर करेंगे। तो पूरा प्री का जुड़ के प्री की पूरी तैयारी कर सकते हैं आप, इवन प्री का कट ऑफ निकाल भी सकते हैं। मेंस का भी मैंने बताया, एक तो अठहत्तर सौ वाला ग्रुप है, एक पंद्रह सौ वाला ग्रुप है हिंदी का, ठीक है, और हमारे आंसर राइटिंग के ग्रुप होते हैं, प्लस एक एसे मेंस, एसे का इंटेंसिव आंसर राइटिंग वाला ग्रुप है। तो मेंस की भी पूरी तैयारी आप कर सकते हैं। नहीं भी अगर स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमारे स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के चैनल के फ्री इनिशिएटिव को फॉलो करके भी पूरी तैयारी कर सकते हैं। हर महीने की स्ट्रेटजी वीडियो आता है, उसमें सब बताया जाता है कैसे क्या चीज़ें करनी है। थ्री स्टेज की स्ट्रेटजी, वो पूरा कॉन्सेप्ट मैंने ही पूरा डिजाइन किया है कैसे क्या होता है। उस स्ट्रेटजी को फॉलो करके कई सारे student already PCS officer, R O R O में, बीओ में ऑफिसर बन चुके हैं।
ठीक है। और 2024 के लिए अगर आपको 2024 में ही लेना है सिलेक्शन तो आप जो है थोड़ा सीरियस हो जाएं, अभी सिर्फ प्री पे फोकस करें, सिर्फ और सिर्फ एससीएस का कंटेंट ले लें, साढ़े छः हज़ार नौ हज़ार वाला, इसके अलावा कहीं से कुछ करने की जरूरत नहीं है। बाकी सब लोग देखिए सिलेक्शन मटेरियल वगैरह जो मटेरियल देते हैं वो भी अपडेट नहीं करते हैं, कुछ भी अंट संट इधर उधर का उठा के दे देते हैं। हमारा टारगेट है कि हम uppsc के ऑफिशियल सिलेबस पे ही अटैक करते हैं हमेशा, तो ऑफिशियल सिलेबस ही हमारा दायरा है, उसी के थ्रू जो है उसी के रेफरेंस मान के मटेरियल डेवलप हो जाता है। उसके अलावा उसी के जो भी अपडेट्स होते हैं वो ग्रुप में हम लगातार देते रहते हैं, ठीक है। तो एससीएस का जो है इसमें पूरा मटेरियल लेके प्री के लिए test series पेड क्विज इतना लगा के प्री कर सकते हैं। प्री के बाद भी जो है आप आराम से मेंस का पूरा ग्रुप ज्वाइन करके जो मटेरियल वाले पॉइंट है वो अपना पढ़ते रहिए, आंसर राइटिंग करते रहिए, हिंदी में अपना हिंदी की तैयारी करते रहिए और बाकी test series वगैरह दी जाएंगे उसको पूरा चेक कराते रहिए। एसे वगैरह में मेंस की इंटेंसिव की, एसे की इंटेंसिव आंसर राइटिंग कराई जाएगी। इस तरह से चीज़ें होती हैं, कोई बहुत बड़ा जो है भौकाल बनाने की जरूरत नहीं है। चार साल लग जाते हैं, बीस साल लग जाते हैं, पाँच साल लग जाते हैं, पचास साल, ऐसा कुछ नहीं है। सीरियसली तैयारी करो, सिर्फ जब पढ़ाई करो तो सिर्फ पढ़ाई करो, कुछ और फालतू की बातें मत सोचो। हैप्पी बर्थडे, शादी, पार्टी है ना, बहुत सारे त्यौहार, ईद, मुहर्रम, बहुत जो भी बीच में त्यौहार आते रहते हैं उसमें आप पार्टिसिपेट करिए जितना आपकी ज़रूरत है। आपकी रिलीजियस जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो थोड़ा पूरा करिए और तुरंत पढ़ाई में लगिए। गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, ये सब चीज़ों से अगर थोड़ा सा मुक्ति पा लें थोड़े दिन के लिए, सीरियस हो जाएं, तो मेरे हिसाब से इतने से ज़्यादा नहीं ज़रूरत होती है। हाँ, लेकिन फिर भी कई लोग को तीन चार साल पाँच साल लग जाते हैं, तो उसमें आपको चाहिए एक फिक्स समय सीमा लेके ही तैयारी वगैरह में घुसें। रिस्क है इसमें, हर ज़रूरी नहीं कि भाई हर आदमी सिलेक्ट हो ही जाए। मैं एकदम सही पिक्चर दिखाता हूँ आपको जो एक्चुअली ज़रूरी है आप लोगों को समझना। डराने की कोई वो नहीं है मेरी, लेकिन यहाँ पे समझना की बात यह भी है, एसडीएम जैसी पोस्ट अगर आपको चाहिए, आप इसके लिए तैयारी करना चाहते हैं तो तैयारी भी गुरु जोरदार होनी चाहिए। पोस्ट चाहिए एसडीएम तो फिर तैयारी भी एसडीएम जैसी करो, ये नहीं कि तैयारी चपरासी जैसी और पोस्ट चाहिए एसडीएम। मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, शॉर्टकट नहीं है pcs में। pcs में प्री में कम से कम दस हज़ार क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के लगा के जाना, वो भी जैसा पैटर्न चल रहा है, डायनामिक पैटर्न उस तरह के। मेंस के लिए भी आप कम से कम एक डेढ़ हज़ार क्वेश्चन लिख के ही जाएं, वरना फिर जो है सिलेक्शन होना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। मुझे लगता है मैंने सारे क्वेश्चंस का आपका आंसर दे दिया। फिर भी कोई कमेंट हो, फीडबैक हो, सजेशन हो, तुरंत कमेंट करके बताइए। जाओ किलो।